नमस्कार, विलकम टू माई चैनल, मैं हो मनिशा, दोस्तों आज हम जानेंगे कि अस्टमी तिथी कब है, और इस दिन हम पूजा कैसे करें, आधी हम जानेंगे कि कन्या पूजन हमें कब करना चाहिए और कन्या पूजन की सही विधी क्या है, और जो लोग प्रतिपदा और अस इस वीडियो में देंगे, तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं, दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब चरूर करें, सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें, उसके को प्रेस करना पहुत आवस्यक है जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलने लगेगी और दोस्तों नौरात्री ब्रत से संबंदित बहुत सारी वीडियो मैंने दी है जिसका लिंक हम डिसक्रिप्शन में दे देंगे आप प्लीज उसे चिक आउट कर सकते हैं कि नौरात्री के दि बाद हम माता की चौकी पे रखी हुए समान का विसर्जन कैसे करें यह सभी जानकारी मैंने विस्तार पूर्बक आपको दी है प्लीज आप उसे चेक आउट करें दोस्तों चलिए जानते हैं कि अस्टमी तिथी का प्रारंब कभ हो रहा है और इस दिन हमें कौन सी माता यान इसमें नौ दिनों तक माता दुर्गा के अलग-अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है और ऐसी मानिता है कि नौ दिनों तक दुर्गा मा की सच्चे मन से पूजा करने से मनुस्य के सभी पापों का नाश होता है और सभी मनो कामनाय पूण होती हैं शार्दी नौरात्री वर्स 2019 में 29 सितंबर से प्रारंब था और 7 अक्टोबर तक रहेगा इस वर्स 2019 में शार्दी नौरात्री की दुर्गा अस्टमी का त्योहार 6 अक्टोबर दिन रविवार को मनाया जाएगा और अस्टमी तिती का प्रारंब 5 अक्टोबर को 9 बच कर 51 मिनट से चुरू होकर 6 अक्टोबर की सुबह 10 बच कर 54 मिनट तक है अस्टमी तिती के दिन माता महागवरी की पूजा की जाती है माता के इस सुरूप को भोग में नारियल अवसेरपित करना चाहिए इसे माहा अस्टमी या माहा दुर्गा अस्टमी के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों एक बात बहुत सी ध्यान रखने वाली होती है कि अस्टमी तिती के दिन हम माता गौरी को या फिर आप माता दुर्गा को नारियल अरपित कर सकते हैं लेकिन नारियल को फोड़ना नहीं चाहिए, ऐसा हमारे शारों में बताया गया है कि अस्तमी तिथी को महालक्षमी नारियल में विश्राम करती हैं, सयन करती हैं, इसलिए अस्तमी के दिन हमें नारियल तोड़ना नहीं चाहिए, माता को भेट करना चाहिए, इससे मा को अधिक प्रसनता होती है तो इस बात का ध्यान अवस्य रखें और अस्टमी का पूजन भी करना चाहिए अस्टमी पूजा का नौरात्री में विशेश महत होता है और इस दिन कुवारी कन्याओं का भी पूजन करने की परंपरा है दोस्तों कुवारी कन्याओं का पूजन अस्टमी त करते हैं। उन्हें अस्त्मि को ही कन्illar पूञीा पूजन करना चाहिए। और जो लोग पुरे नौदिन कब्रत रहते हैं उन्हें 9 मी के दिन कन्या पूजन करना चाहिए। अधिक करने के बाद कन्या पूजन आवस्य करें। यन थी करी की जो व्यक्ति दो दिन का ब्रत रखते हैं उन्हें कब करना चाहिए और जो व्यक्ति नौ दिन करते हैं उन्हें कब कन्या पूजन करना चाहिए दोस्तों कन्या पूजन करने की सही विधी क्या है वह तरीका हम जानते हैं कभी भी आप कन्या पूजन करिए चाहे अस्ट् देना चाहिए और यदि ऐसा ना हो सके तो आप उस दिन भी उन्हें निमंत्रण अवस्य दे जब कन्याएं आपके घर आती हैं तो सरप्थम उनका पैर धुलाना चाहिए उसके बाद उनके पैरों को पोच कर एक साफ आसन पर उन्हें बठाना चाहिए उसके बाद उन्हें हल करें और दोस्तों यदि आप कन्याओं को लाल रंकी या हरे रंकी चुन्रे उढ़ाते हैं तो यहां अति उत्तम माना जाता है उसके बाद उन्हें हल्वा पूरी और काले चने का प्रशाद भोग में देना चाहिए इस तरह से आप सभी कन्याओं को भोग खिलाएं उसके ब उपहार आप अपनी स्रध्धा और बजट के अनुसार दे सकते हैं जैसे कुछ स्रंगार की वस्तुएं या फिर आपको कुछ पढ़ाई लिखाई से संबंधित वस्तुएं हो सकती हैं या फिर आप उन्हें कुछ फल और मेवे दे सकते हैं जैसे ड्राइफ रूट्स वगर होता है यह भी आप दे सकते हैं लेकिन यह ध्यान रखें कि उपहार के साथ में दक्षणा अवस्य देना है चाहे कुछ ही हो आपको दक्षणा देकर ही उनकी बिदाई करनी है और सभी कन्याओं का पूजन और भोजन कराने के बाद उनको अक्षत और पुस्प अवस्य दे उ कितने भी परिवार के सदस्य हैं उनके ऊपर छिड़कने को कहें कन्याओं से और उसके बार आप उनका आशिरवाद ले पैर छो कर और जब कन्याओं जाने लगें आपके घर से तब आप उन्हें अगले वर्स आने का निवता अवस्य दें ऐसा करने से कहा जाता है माता वापस आती हैं और इस तरह से आप कन्याओं पूजन करें उनका आशिरवाद लें यह थी कन्याओं पूजन की सही विधी यदि आपको हमारे जानकारी थोड़ी से भी हेल्फुल लगे तो प्लीज हमाई वीडियो को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब जरूर करें नि थी क्यों